नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. वृश्चिक राशि वालों, भाग्योदय के लिए लाल किताब के उपाय। दोस्तों, लाल किताब के बारे में आपने तो सुना ही होगा और ये बहुत ही चमत्कारी उपाय जो आपके लिए खास हमने आज बतलाने की आपके लिए कोशिश की है। वीडियो के अंत तक बने रहें। ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। दोस्तों, सबसे पहली चीज़, आप अपने भाई से प्रेम पूर्वक रहिएगा, क्योंकि मंगल प्रधान है और मंगल का मतलब होता है आपका भाई। यानी आप अपने भाई से जितना ज़्यादा मधुर संबंध रखेंगे, आपके राशि के स्वामी उतना ही स्ट्रांग रहेंगे, उतना ही मजबूत रहेंगे और आपके ऊपर कृपा बरसाते रहेंगे। हमेशा ही इस बात का ध्यान रखिएगा, अपने भाई का प्रेम पूर्वक रहें, प्रेम पूर्वक बर्ताव करें और उनकी आज्ञा भी मानें। दूसरी चीज़ दोस्तों, हमारे लाल किताब के अनुसार चींटी को गुड़ या चीनी, जहाँ भी आपको लगता है चींटियाँ की बॉम्बी है, कहीं भी घर से बाहर, घर में कहीं भी, वहाँ पर थोड़ा सा चीनी या गुड़ डाल दें। मंगलवार या शनिवार के दिन बूंदी का प्रसाद आप हनुमान जी को अर्पित करें और फिर गरीबों में, निर्धनों में बांटें और खुद भी प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। लाल गुलाब की पंखुड़ी, जब भी आप कोई नदी क्रॉस करते हैं तब दो चार पंखुड़ी ध्यान से पास में रख लें और नदी में प्रवाहित करें। ऐसा करने से आपका भाग्य मजबूत होगा। और अगर आपको मौका लगता है, आप पूजा पाठ करते हैं, तब हनुमान जी को सिंदूर और घी या सिंदूर और चमेली का तेल मिक्स करके गाढ़ा सा पेस्ट बना लें और हनुमान जी के पूरे बॉडी में लगाएं, जिसे हम चोला अर्पित करना कहते हैं, जरूर कीजिए। ऐसा करने से सारी विघ्न बाधाएं दूर हो जाती है और हनुमान जी की छत्र छाया आप पर बनी रहती है। मंगलवार के दिन संभव हो तो इस दिन नॉन वेज का सेवन ना करें और अगर लहसुन प्याज नहीं खा सकते हैं, अगर नहीं खाते हैं मंगलवार के दिन तो और भी अच्छा रहेगा। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपको नॉन वेज का सेवन नहीं करना है। वैसे तो इस दिन नमक नहीं खानी चाहिए, पर सबके लिए संभव नहीं है, इसलिए हमने कहा कि इस दिन खास कर नॉन वेज मत खाइएगा। भाई की तो आपको बात की अवहेलना नहीं ही करनी है, साथ ही भाभी की भी आदर कीजिएगा। लाल रंग के कपड़े आप पहन सकते हैं, पर ज़्यादा इस्तेमाल मत कीजिएगा, थोड़ा बहुत, जैसे आपने पास में रुमाल रख लिया, महिला हैं आप रेड कलर का दुपट्टा ले लिए, तो इस तरह से लाल रंग का इस्तेमाल कीजिए। और चांदी के ग्लास में ही पानी पीजिए। एक ग्लास आप रख लें और इसी ग्लास में जब भी पानी पीना हो इसी में पीजिए, और या ध्यान रखिएगा कि इस ग्लास में कोई और पानी ना पिए। अगर आपके लिए संभव हो तो चांदी का एक थाली ले लें, उसमें उसी में आप हमेशा ही खाना खाया करें। ये आपके भाग्योदय में सहायक रहेगा।
और अपने घर में रेड कलर का प्रयोग कर सकते हैं। आप पेंट वगैरह में आप दीवार में कलर कर लिया, सीलिंग में कर लिया, कहीं भी थोड़ा सा भी कर सकते हैं, ये आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। दूसरी चीज़ दोस्तों, आप चाहें तो तंदूर की रोटी आप दूसरों को तो खिलाइए, तंदूर की मीठी रोटी, लेकिन खुद मत खाइएगा। अब तंदूर का मतलब तो आजकल के ज़माने में ब्रेड भी होता है, तो ब्रेड तो बिना खाए काम चलेगा नहीं। हाँ, तंदूर का ध्यान रखिएगा, जैसे तंदूरी रोटी वगैरह है, इस चीज़ को आपको नहीं खानी है, कोशिश कीजिएगा नहीं खाने की। ऐसा करने से आपका मंगल मजबूत होगा और जीवन में जो भी परेशानियां हैं वो दूर होंगी। क्योंकि आपके जो राशि के स्वामी हैं मंगल, मंगल देव यहाँ पर जीवन में आपको रोगों से, बीमारियों से और कर्जों से बचा कर रखते हैं, आपको विवादों से भी बचा कर रखते हैं। और आपके अगर रोग, आपका कर्ज, आपका झगड़ा लड़ाई विवाद या जैसी जो चीज़ें हैं, ये मंगल ही कंट्रोल करता है, अकेले ही कंट्रोल करता है और आपके पर्सनालिटी पर भी इसका असर डालता है। अगर आपकी पर्सनालिटी बहुत अच्छी है तो इसका मतलब है आपकी कुंडली में मंगल बहुत अच्छा है। लेकिन अगर जीवन में आपको लगता है बीमारियां हैं बहुत, विवाद भी बहुत है, झगड़े लड़ाइयाँ होते रहते हैं और आपका व्यक्तित्व भी अच्छा नहीं है, तो इसका मतलब है आपका मंगल गड़बड़ है। तो दोस्तों, हमने जैसा उपाय कहा वैसा ज़रूर कीजिए। और दूसरी बात, हनुमान चालीसा का पाठ भी करते रहिएगा। शुरू कर दीजिए सुबह शाम दोनों बेला एक एक बार कम से कम पढ़िए। ऐसा करने से मंगल आपके जीवन में शुभता लाएगा और जब आपका राशि का स्वामी शुभ होगा तो इसका मतलब जीवन में ढेर सारी खुशियाँ आएंगी। आप अगर गाड़ी लेना चाहते हैं तो सफ़ेद रंग का लीजिएगा, आपके लिए शुभ रहेगा। और अपनी गाड़ी में शिव जी का चित्र जरूर लगाइएगा। आपके लिए अशुभ रंग है ब्लू, ग्रीन, ब्लैक, ये आपके सूट नहीं करेगा, इन रंगों से दूर रहिएगा। और आपका मंत्र है ओम हंग हनुमते नमः, ओम हंग हनुमते नमः। आपका शुभ रंग है मैरून, पीला, ऑरेंज, क्रीम। याद रखिएगा, हालांकि ये टॉपिक नहीं था लेकिन आपके भाग्योदय के लिए हमने आपको बतलाया। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम आपसे विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद। हर हर महादेव।